ऑप्य है लो नमस्कार मेरा नाम दलभीर है और मेरे इस यूटूप चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूप चैनल में नाम इंडियन टेक्निकल फैर्मिंग है और आज मैं आपके लिए एक खेती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूँ इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूँ कि देशी कपास की विगानी खेती कब और कैसे करे और कौन-कौन सी सावधा नहीं रखे अगर आप देशी कपास की विजाई करते हो तो विजाई किसमें कौन-कौन सी सावधा नहीं रखे जिससे की विजगान कौन सो परतिसत्तक हो जिससे की हमें कम खर्च वक्म समय में ज़्यादा से ज़्यादा फसल गी पैदावार प्राप्त हो जिससे कि हमें एक अच्छ इंकम प्राप्त हो इस वीडियो को अंतक जुरूर देखे तक कि आपको खिती से जुड़ी से भी जानकारी प्राप्त हो अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक, शेयर वाच चैनल को सुब्सक्राइब जरूर करना ताकि अन्य खिती से जुड़ी से भी जानकारी प्राप्त हो और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही, चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह देशी कपास के किसमे 15 अपरे से शुरू होती है विजाई, अरियाना में मुख्यत कपास के तीन तरह की भी इस किसानों की तरफ से प्रियूप किये जाती है, जिसमें नर्मा बिट्टी कोटन तथा देशी कपास सामिल है, कपास के सभी विजों की विजाई अपरेल से हो जाती है जो पूरे मैंने में रहती है देसनी बास लगाने वाले किसानों को य्यान tort. terra etti उर्पे की वितिया मदद देती है इस मदद को प्राफ करने के लिए राज्य क्या से खिसानों को मेरी कैसा मेरा ब्योरा पूर्टल पर रेजिस्ट्रेशन कराना होता है रेजिस्ट्रेशन के प्रकिरिया 25 जनुरी से शुरू होती है और 30 मई तक रेजिस्ट्रेशन करा सकते है जानकारी के मताबिक किसानों की तरफ से रुंदान के लिए करवाई जानने के बाद उसका बुद्रिक से तैपान होगा जिसके बाद किसानों को असी जारी की जाएगी गुलाबी सुंडी बनिया समस्या कपास अर्याना में प्रमुक नगदी फसल है जिससे अर्याना के किसान थोड़ी नमकिन वा कमजोर भूम में सबलता पुरुक उग कपास की फसलों पर गुलाबी सुंडी लग जा रही है जिसमें कपास की फसल खराब हो जा रही है जिसको देखते हैं कुछ समय से विशे से गुलाबी सुंडी मनेजमेंट के लिए सी टक्नोलोजी पनाने पर जोर दे रही है वहीं इसी भी चरियाना सकार ने देशी कपास क पित पादन को बढ़ाने पर जोर दिया है आज हम बात कते देशिक बास की वराइटी के आरचोंसट की यह के आरचोंसट वराइटी सक्तिवर्दक आई बराड़ सिट्स प्राइबेट लेम्टिट के दोबार बनाए गई है इसका पुदा फिलावदार होता है इसमें 22-23 फल सक्तिवर्दक आई बराड़ सिट्स प्राइबेट लेम्टिट तिलक बचार निशार के आरचोंसट वराइटी बासरकार द्वार नोटिफाइड गिसम है अक्षिल बारतिय सम्नवित कपा सुदार प्रियोजना प्रिक्शनों के अनुसार के आरचोंसट ने उतरी बात में दुलना में 13.69 अर्यार में एएएच बन से 28.37 था सी वन ची आर्ट तू से 34.46 था राजस्तान में आर राज लेच नाइन से 21.37 अधिक पैदावार दिया दो जासोड़ा से है कि समुत्तरबारत का जोनल चैक है इस वराइटी का आप जूरूर लगाई कली वाय फूल बनने से पहले के वस्ता बुक्की में सूंडिया परवावी रहती है जो बुक्की को खाती रहती है जिनके और किसान का ध्यानी नहीं जाता है उसमा दिस्तिक पास में पोदो पर फूल दिखाई नहीं देती है ये सूंडिया फूल और फूलो को खाती रहती है बाद में किसान का ध्यानी सोर जाता है, अतै पसल बचने त्रेसर का पहला सब 예त जुलाई के पत्तम सप्ता में अवस्या करें, उसमा किसान यह ना देखे कि उसमें कोई केडा है या नहीं है, अक्सर किसान यह भी सोचता की बर्शानत आएगी तो ही सप्रे करुआ अन्ता किसान भाई बर्शानत आने या पानी लगाने का इंतिजार नहीं करें ट्रेसर के पहले जटकाओ के बाद 70 mm ट्रेसर या 500 ग्राम टाकुमी पत्ती एंकड का सप्रे 10 से 15 दिन के अंतराल पर दोराते रहे उस पवस्ता में NPK 1919 के गोल था 50 mm प्लाइनोफिक्स का पत्ती एंकड जटकाओ अब से दोराई जब फल या टिंडे बने आरम हो जाए तो उसमें 13.045 की सप्रे को कम से कम दो बार दोराई जिससे फलों को अधिक खुराक मिल सके इससे आपकी पैदावार ज़्यादा होगी कर्पिया जयन दे कि किसान भाई दबा का चिटकाओ करते समय या सुनिशित कर ले कि टैंक या टंक की से ग्यों के पसल में टूपोर्डी दवाय का प्रियोग ने किया गया हो आज हम बात कते देशी कपास की विगानी खेत्ती के बारे में नंबर 11 पसल की वाई शिचित दा है सिचित छेत्रों में नंबर 12 खर्पत्वार की रोगताम नंबर 13 30 दिन बाद शिच्चाई नंबर 14 30 दिन बाद निराई या गुडाई नंबर 16 30 दिन बाद शिच्चाई या फिर वर्षा नंबर 15 जलगा प्रबंदन नमबर सोड़ा केटवा रोगा प्रबंदन नमबर सतरा सप्रे एमडी कलोराइड मौनू आसाटाप फंगस के लिए कॉपर ओक्सी कलोराइड इतियादी वैप फल फुलो के बढ़वार के लिए टोनिक का प्रियोग नमबर एक पलाइनो फिक्स नमबर दो कल्टार यह मुख्य स्टैप है जो देशिक वास की फसल में उप्योग की जाते हैं अब हम बात करते हैं देशिक वास की पुली उग्यानिक खेति के बारे में कि हिर फ्रप्रेंक हैं उपूंबह प्रॉप इंशाूव माइश कपस कि क्यों चक्रति हैं हमती हैं के फूंद आपशं से भनप करें होती नता है निलोक के बाद हैं दुक्ति ह्यूं प्रउच्ट आप एकर किरेंत Clone JO प्रफ। उस खेट में सरसों की भी जाय की थी तो सरसों के फ़नों को रोटा वैटर की साथा से एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे ताकि सरसों के फ़ने अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाए फिर आप एरो की साथा से एक दो बार अच्छी तरह जुताई कर दे फिर आप कि साथा से खेट को समतल कर दे ताकि खेट किसे चाहिए अच्छी तरिके से हो जाई अब हम बात करते हैं देशिक पापास की खेटे के लिए मिट्टे की जांस सबसे पहले अपने खेट की मिट्टे की जांस करवा ले जिससे हमें यहापता सलजाता की मिट्टे में किन-किन प प्राया बर्सीन गन्हा अलू मक्का बाजरा कपास त्यादी मिट्टे की जांसे में यह पता चल जाता कि इसका प्याचमान कितना है द्रिक कंपास की विजाई फासपॉर्स वा पुटास विजाई के समाइ पूरी अगर फास पॉर्स विजाई पर नहीं डाली गई है तो बोक्की पर पोरें पूर के लिए बोक्की का मतल्द फूर आने पर ऊई अड़ी नाइडरोजन बोक्की के स्माह 25-60 दिन फूर में, कतारों में दोनों डाले, अगills के बादक पासो ले रहे तो बोक्की के स्माह डाले जाने वाली नाइडरोजन उपार पी। अब हम बात करते हैं पानी की जांस की अगर आप फसल की बिजाई के लिए नेरी पानी का इस्तियमाल करते हैं तो यह अब परकार की फसलों के लिए बहुत अच्छा है और इसमें बीजगाउंकुर्ण 100% तक हो जाता है अगर आप वर्षा के बाद फसल की बिजाई करते हैं तो भी इसमें बीजगाउंकुर्ण 100% हो जाता है अगर आप विजाई के समय टिवल के पानी का इस्तियमाल करते हैं तो आप पानी की जांस करा ले अगर पानी पीने में भी मिठ़ा तो इसका पानी का पीपिम्स ज्यदा हो सकता है और बीजगाउंकुर्ण के समय एक समस्य बन जाता है अगर पानी का पीपी में एक जार से कम है और इसमें सभी परकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीजगां कुर्ण 100% तक हो जाता है अगर पानी का पीपी में एक जार से जादा है तो इसमें बीजगां कुर्ण सही तरीके से नहीं हो पाता है इससे हमा समता वाली भूमी होनी चाहिए जिन शेतरों में वर्षा कम होती है वहां इसकी खेति अधिक चलदारण वाली समता वाली मत्तियार भूमी में की जाती है जहां सिचाएगी सुविद्धाइं उपलव दो वहां बलूई वह बलूई दो मत्त मिट्टी में इसकी खेति की जा सकत है कंपास की खेत्ते के लिए मोसम वै जलवाई यदि प्रयापत सुछाई सुविद्धा उपलप्ध हो तो कपास की फचल को मई मा में ही लगा जाका है सिछाई की प्रयापत उपलपदा ना उने पर मांसुंग की उपयोगत वर्षा होती ही कपास की फचल उगा सकते हैं कपा तामान 32-34 degree centigrade होना उन्चीत है इसके बढ़वार के लिए 27-27 degree तामान होना चीए फ़ल लगते समय दिन का तामान 25-35 degree centigrade और राते ठंडी होनी चीए कपास के लिए कम से कम 50 degree संतिमेटर वर्षागाउना आविश्चक था है 125カ शंतिमेटर से अधिक वर्शागाउना का पास के लिए निगा márक होता है कि बाद में का पास की खरती मुक्त स्चाइक थारी इं आधारी इन शेत्रों में कि तियर यसे दो गेरी जुताई करने चीह मिश्के बाद 3-4 κ युता निकाह समता दोने अच्छी हो यह दिखेतों में करपतवार की ज्यादा समस्या ना हो तो बिना जुताई या नियुन्तम जुताई से भी कपास की खिती की जा सकती है दिख्षणिवाय मध्यमार में कपास वर्षाधारित काली बुंगी में उगाई जाती है इन छेतरों में ख आले खित में पाटा लगाते है ताकि खित समतल हो जाए या फिर आप लेजर लेवलर की साथा से खित को समतल कर सकते हो अगर आप गोपर की खात का इस्तियमाल करते हो तो आठ से दस ट्रोली एक अंकट के लिए परियापदत रहती है या कात मिठी में अच्छी तरह मिलाकर जमीन को समतल कर दे अब हम बात करते हैं फसल पति या फसल्चकर फसल्चकर एक ऐसे पर नालिया जिसमें फसल को इस करmiyor वबादता ऑब एक सफल उतपादन के लिए उते द्याई परिमुक्कारकों मैं से फसल्चकर एक मतव पर्ण सतान रखता है फसल्चकर अपनाने का मु बदल-बदल कर बहुना, हेर फिर कर बहुना फसल चक्र कहलता है। कैसी भी खेट में युश्चित से में में उसकी मर्दा की ओर रुखता सकती को बनाये रखने यह जाने वाली फसलों के करम को फसल चक्र कहते है। किस चेतर की भूमी जलवाई उन्हें अत्ता वर्णिकारकों के दार पर विविन फसल चकर अपनाया जाते हैं, एक अच्छे फसल चकर को अपना कर ये किसान अपनी भूमी में अधिक से अधिक लाप कमा सकता है। फसल चकरों के संक्यातीन होती है, एक वर्षिय फसल चकर जैसे मक्का के बाद गया हूँ, दो वर्षिय फसल चकर जवार बरसीन दान मक्का, इसके तरिक्त फसलों के चकरों के दार पर फसल चकर को वर्गिकत किया गया है, रविक की फसल में अपनाय जाने वाले फसल चकर, ख दिख खाद के आउसकते वाली फचलों के बाद कम खाद के आउसकते वाली फचलों को उगाना चीए, दिख जल के आउसकते वाली फचलों के बाद कम जल के आउसकते वाली फचलों को उगाना चीए, फलीदार फचलों के बाद एफलीदार फचलों को उगाना चीए, कर्शी स आतको की बैजा कें ढूले मेरी वारी लृतने में पिरियोगा पार दरा में पिराजे करना चाहिए प्रभावड एक जिए केका। वर्दी होती है विविन फसलों का कारिया कर निष्ची तो जाने थे उनके आवशक बीज का थाकर पत्मालाज सीन अदिका उंचित समय की उनसार पिरियोग किया जा सकता है फसल चकर में गायरी कम उतली वाली जड़ों के समयलित होने के काण भूमे क्यों पुर्गी सिता था निच्चे की सकता से पोशक तत्तों का फसल चकर द्वारा उन्चित वह तेजी से अवसर सुन होता है एक फसल चकर को अपनाने से मर्दा सरक्षण में कमिया आती है क्योंकि फसल चकर में आच्छा दन फसलों को समयलित किया जाता है कर्षकों को वर्ष बर कर्या करने का अब हम बात करते हैं देशिक पास के लिए बीजगा चुनाओ बीज की किसम या वराटी या बीजगा उप्चार बीजगी मातरा हमें अपने खेत में फसल की बिजगा करते हैं जो की अपने चेतर और एरिया के इशाब से ठीक हो बीज का सुनाव में मिट्टी समय पनी के उनसार ही करना होता है क्योंकि दोमट मिट्टी के लिए लग रहतली जमीन के लिए अलग अलग वरायटी मार्केट में उफलब्द होती है बीज की वरायट्टी एमें एए चैसी वरायट्टी का सुनाओ करते है जो आमारी सेस्टरवा जमीन वा पानी के हिसाब से ज्यादा उत्पादन देती हो हम एक ऐसी कंपनी के बीज का सुनाव करना था जो कंपनी सरकार के द्वारा रिजिस्टर हो जैसे राशी यूशी सक्ति वर्दक बीज खरिद्यस में हमें बीज का पक्का भी अवस्या लेना चीए जिसे की बीज के डूपलिकेट होने के चांस कम होते हैं और एक अच्छा ओरिजिनल बीज में एक अच्छा उत्ताइँ देता है about करते हैं आम बीज योप चार के हम बिमारी के रोकताम के लिए हम बीज का फक्द्वर कुचार कते हैं जिसे हम अब 5 और भी करते जिसे हम फंगिसाइड इंसक्टिषाइड और राज्ज हें से उपसार करते हैं फिर जो कि पै्दावार बढाने में वर्दी मदद करता है अब हम बात करते कि लिए एक अंकड में दो पैकट की विजाई करते हैं वो संकर किश्मों कि वर्याइट ज़े ये दो पैकट की विजाई करते हैं अगर हम देशी कभास की देशी वरायटे का उप्योग करते हैं तो हम एक अंकड में लगबग 2 से 3 किलो बीज की विजाई करते हैं लगबग सभी संकर किसमों का ही उप्योग करते हैं क्योंकि संकर किसमें ज्यादा उत्पादन देती है जै देशी कपास की उनत किस्म है जो बहुत बढ़िया उत्पादन देती है HD324 इस देशी कपास की किसम के पूद्धे लारंगे पत्ते का मद्यम और रंग लाल होता है इस किसम के फूल गुलाबी रंगे फूलों के अंदर गायरेला रंगे दबेयों प्राकन पिले रंगे होता है इसके पोद्धे में 34 मजबूत वानस्प्तिक सखाय होता है उसद पाजावार 9-10 कुंडल परतियां कड़ है इसके रेश्चे के उसद लंबाई 15-16 मिलिमेटर और रूवी का पतिसत ब्याड़ी से है यह किसम पकने में 115-188 देन लेती है इसलिए के पास ग्यों फूल सकर के लिए उप्रिकत है इदिश किसम के बुवाई या बिजाई 15 अप्रेल मा के पहले पकोड़े में की जाए तो अधिक पैदावार के साथ साहर रेश्चे के गुणमत्ता में भी अच्छी सुधार होती है बिजाई या फसल के बुवाई बिजाई अगर आप मशीन के साहता से खाद की बिजाई वह बीज की बुवाई एक साथ कर सकते हैं में बीज की बीजाई सुबह या साम के समय ही करनी चीए बीजाई के समय में लाइन से लाइन के दूरी तीम फुट वह बीज से बीज की दूरी एक फुट वह बीज की गरहाई 8 से 10 संटीमेटर रखनी चीए बिजाई के समय बीज गिल्ली मिट्टी में ही डुलना चीए वह इसके पूरपां से 6 cm जमिन की पर चड़ जानी चीए ताकि बीज गा जर्विनेशन अच्छी तरिक्के से होसके और बीज गांकूर्ण सही तरिक्के से होसके फसल की वह इसी चित था ऐसे चित चेतरों में नहरी पानी से की जा सकती है वह ऐसे चित चेतरों में वर्षा के अधार पर इसकी विजाई की जा सकती है खरपतवार की रोक्ताम के लिए हमें विजाई के तुरुंत बाद पैंडा में लिथियां 30% इसी का ही चिटकाव करना चीए 500 mm दुआई को डाइसर लेटर पानी में उसका गोल मना कर उसके उपर एक अंकड में उसका चिटकाव करना चीए इससे खरपतवार वाँ जर्मिनेशन नहीं होगा अब बात करते हैं कपास की कित्ते के लिए निराई गुडाई है हम सिचाई पहले निराई गुडाई उंकूर्ण के 20-25 दिन के बाद करने चीए यदि पसल में सिचाई की जूट पड़े तो अलकी सिचाई करने चीए इससे कीट वा रोगासर कम रहता है यह अच्छी पैदावार होती है वहीं अगर बारिस ज़्यादा हो जाए तो हमें सिचाई की आउसकता कम पड़ती है जल परबंदन कपास की खेती में जल का परबंदन भी होना बहुत जुरूरी है क्योंकि अगर ज़्यादा वारिस हो जाए तो हमें जल निकास का परबंदन करना चीए यह आप पंप की साइटा से कर सकते हो कपास की खेती के लिए खा दें उरक कपास की उननत किसमों के अच्छा पैदावार के लिए परती अक्टेर नाइट्रोजन 80-120 kg फासपवर 44-60 kg पुटास 20-30 kg सलपर 25 kg देना चीए जब किसंकरवा बीटी किसम के लिए परती अक्टेर नाइट्रोजन 150 kg फासपवर 45 kg पुटास 40 kg पुटास की पुटास की आदी मातरा बुआईगेस में तता आदी मातरा 60 दिन के बाद देना चीए अच्छी पैदावार के लिए अब हम बात करते हैं कपास की फसर में लगने वाले प्रमुक कीट गुलाबी सुन्डी कपास की पुटास के लिए कर कोई सबसे बड़ा दुस्मन केट है तो वह है गुलाबी सुन्डी जो अपना पूरा जिवन उसके पोदे पर बिताती है यह पास के छोटे पोदे कलीवब फूल को नुक्सान पुजाकर पूरी पसल को नश्ट कर देती है इसका प्रकौप हर साल होता है प्रबंदन इसके नियंतर्ण के लिए कोरो मंडल के किट ना सकता फेंडाल 50% इसी का सटकाव कर फेंडाल एक भू आयामी किट ना सका है यह किडे पर लंबे समय तक नियंतर्ण रखता है इसके लाव इसमें तेज देखी गंद होती है जो वैसक किट को अंडा देने से रोपती है स्पेद मक्षी यह किट देखने में पीले रंगा होता है लेकिन इसका सरीर स्पेद मौम जैसे पाउडर से डखा उता है यह पू देखी पत्यों पए एक चिप श्पा तरल पदार छोड़ता है यह पत्यों का रस चुचता है परबंदन स्पेद मक्षी किट परबंदन के लिए कोरोम अंडल गाफीनियों केटनासक का प्रियों करें फिनियों में दो अनुकी केटनासकों की जोड़ी है जो दो विविन का रहा से लूशिये काम कर सकते हैं इसके इलावे यह पाईट वर्हानिक प्रभावसी यूगत ह जिसमें क्यूडो का तून तो और लंबे समय तक समावत करने की समता होती है यह सपेद मक्षी के सभी चरणों जैसे अंडा निप वैसे को एक बार में समादान उपलत कराता है इसके प्रति एंकट 400-500 mm की मातरागी जूर्थ पड़ती है अब हम बात करते हैं माहू याए फ किच्वा पदा छोड़ता है प्रबंदन इसकी केट की रोप्ताम के लिए कुरो मंडल के फिन्यों केट ना सका चिटकाओ करें अगर आप दूसरे केट ना सका चिटकाओ कर सकते हो तो आप डोक्टर की सब्सक्राइब करते हैं इसके लिए बजार में बहुत सी केट ना सकते हो या उपलवद है आप देला किट के लिए सप्राक करें राम अच्छर या देखने में पांच बुजाय कर और पीले रंगा होता है इसके किट के आगे के पंकों पर एक काला दबा पाया जाता है जो कपास की शिशू है वशक अवस्ता में पत्यों का रश चुचता है जिससे पत्या पीली पढ़कर सुखने लगती है परबंद इसके केट के परबंद के लिए पूरे केट में पत्या कट दस पीले पर पंच लगाने चीए इसके अला पांच मिलीमेटर नीम तेल को एक मि पती लेटर पानी के साथ गोल बनाकर अच्छिटकाओ करें मिली भग इस परजाती के केट की मादा पंक वीन होती है वहीं इसका शरी स्पेट पाउडर से डखा होता है अलांकि इस केट के शरीर पर काले रंग के पंक होता है तो सखाओ तन्ने फूल पूरी प्रणवर्थ तता गेंटों का रश्चु जाता है इसके बाद इस मिठा चिपश्वा प्रणवर्दा छोड़ता है कि इसके प्रवंदर की रोगताम के लिए पूरे खेत के आसपास पीले परपंच लगाए अब हम बात करते हैं कपास की पसले में लगने वाले प्रमुक रोग नमबर एक जिवान जुल्चा एम कुणिया दबारोग नमबर दो मायरो थोसिस पत्ति दबारोग नमबर तिन अल्टरनेट या पत्ति दबारोग नमबर चार पोद अंगमारी रोग जुआन जुल्चा एम कुणिया दबारोग या रोग पुद्दे के वाईयू वागो को नुक्सा हम पुचाता है जान छोटे गोल दब्बे मन जाते है जो बाद पीले पड़ जाते है या कपास की सहपत्तियों और गंटों को भी नुक्सान पुचाता है इस रोग के एकान गंटा समय से पहले ही खुल जाता है जिस सेरे सा खराब हो जाता है इसके रोग थाम के लिए अनुश्य सिद्ध किटना सका ही प्रियोग करे है नमबर दो मायरो थीश्यम पत्ति दबारोग इस रोग के कान पत्तियों पर ललके और बाद में बड़े बुरे दब्बे मन जा जाती है इससे 25-30% उत्पादन में कमिया जाती है रोग थाम के लिए अनुश्य सिद्ध किटना सका ही प्रियोग करे है अर्टरनेट या पत्ति दबारोग मोसम में तदिक नमी के कान पत्तियों पर अलके पूरे रंग के दब्बे बन जाते है जिसके काना खर में पुत्या तूटकर गिर जाती है ठंडे में मौसम में इस रोग उगरता दिक होती है इसके रोग थाम के लिए अनुश्य सिद्ध किटना सका ही या डोक्टर के प्रामर्स के अनुशारी किटना सका प्रियोग करे है नमबर चार पोद अंगमारी रोग या रोग पोदे की मुसले खपास में सप्रे खपास में तीस दिन के बाद अलके द्वाई का ही सप्रे करें जैसे इंडिकलोराइड मोनो उसके बाद आप बिमारी के उनुशार भी आप सप्रे करें या फिर आप टाटा आसाटा पर 100% इसी का चटकाओ करें अगर आप फंगस की द्वाई के लिए रो उसके लोटांड की प्रियोग करें अगर आप खेत में फ्र फुलो की संक्या को बढ़ाना चाते हो को पिलन tomainえてि आसे तोनिका प्रियोग करें जोखें में फूलो की शंक्या में बहुत भारी मातरा में जबदस्त वद्ध करता है जिसे फूलो की संक्या में वद्द्ध होती है वह बन्द पर्दन में भारी वर्द्ध होती है अब बात करते हैं excitayan किक पास की खिति से उत्पादन कपास की चुनाई लगबग नुम्बर के पहले सब तक तक हो जाती है इसकी उत्पादन की बात करेते हैं तो फिर इसका बंदान कर लिया जाता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आये तो इस व्यूम को ज़्यादा से ज्यादा लाइक शेर कमेंट वेवर अंग्र थे इस